Hello my dear student, कैसे हो आप लोग। My dear student, इस video में class 12 शिक्षाशास्त्र के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार पेपर देने वाले हैं उनके लिए हम लेकर आए महत्वपूर्ण निश्चित उत्तरीय प्रश्न। देखिए, बहुविकल्पीय की तरह ये भी प्रश्न होता है, फ़र्क इतना रहता है कि इसमें आपको क्या है, प्रश्न का आंसर एक लाइन में लिख देना है, वहाँ पर आपको चार विकल्प दिए जाते हैं। तो आज हम सबसे महत्वपूर्ण निश्चित उत्तरीय प्रश्न बताने वाले हैं, पूरे किताब से लिया गया है, बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने वाले ये सभी प्रश्न हैं। और 2024 यानी इस बार 2024 में 99% यही सब प्रश्न आएगा जो मैं बताने वाला हूँ। पार्ट वन का video है, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न क्या दिया हुआ है, गुरुकुल शिक्षा प्रणाली में, यहाँ पर देखिए, गुरुकुल शिक्षा प्रणाली में गुरु शिष्य के संबंध किस प्रकार से थे, गुरु शिष्य के संबंध किस प्रकार से थे, इसके बारे में बताइए। और अथवा लगकर इस तरह से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि वैदिक कालीन गुरुकुलों में गुरु शिष्य संबंध कैसा था। तो इसका आंसर देखिए एक लाइन में देना है, एक नंबर का आपका ये प्रश्न है। आंसर देखिए, गुरुकुल में शिक्षा प्रणाली में गुरु शिष्य के आपसी संबंध बहुत ही मधुर तथा क्या है, पिता और पुत्र के तुल्य होते थे, यानी पिता और पुत्र के बराबर होते हैं। और गुरु शिष्य जो होता था गुरुकुल में पढ़ने वाला, पिता और पुत्र के समान था। तो ये पहले प्रश्न का राइट आंसर है, इतना लिख दीजिएगा, एक नंबर मिल जाएगा। देखिए, आप लोगों को पता भी होगा कि शिक्षा शास्त्र में पांच तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, आगे मैं बताऊंगा कौन कौन सा प्रश्न होता है। देखिए, दूसरा प्रश्न है, वैदिक काल में एक ब्राह्मण बालक को किस आयु में गुरुकुल में प्रवेश मिलता था। जो वैदिक काल था, फर्स्ट ही चैप्टर है वैदिक कालीन भारतीय शिक्षा, ये शिक्षा शास्त्र का फर्स्ट चैप्टर से लिया गया प्रश्न है। तो वैदिक काल में एक ब्राह्मण बालक को आठ वर्ष की आयु में गुरुकुल में क्या है, प्रवेश मिलता था। जो वैदिक काल में जो ब्राह्मण होते थे उनको जो पढ़ने की इच्छा होती थी, तो आठ वर्ष के तत्पश्चात क्या है, उन्हों उनको वैदिक काल में क्या है, प्रवेश मिलता था पढ़ने के लिए। तीसरा प्रश्न देखिए क्या है, बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली के नियमानुसार बालक की शिक्षा आरंभ करते समय किस संस्कार को आयोजित किया जाता था। जो बालक का शिक्षा है, ये बौद्धकालीन शिक्षा में किस प्रकार से क्या है, जब बालक शिक्षा ग्रहण करने जाता था तो उससे पहले उसका एक संस्कार कराया जाता था, वो कुछ इस प्रकार से। देखिए, बालक की शिक्षा को आरंभ करते समय प्रवज्जा या पब्जा संस्कार, यानी प्रवज्जा या प्रब्जा संस्कार को क्या है कराया जाता था, तब बालक को क्या है शिक्षण मिलता था। ये संस्कार होने के पश्चात आयोजित किया जाता था। तीसरे प्रश्न का सही आंसर है, एक एक नंबर का है, ज़्यादा बड़े में इसका आंसर नहीं देना है। पा-, देखिए, पांच तरह के वो कौन कौन से प्रश्न है मैं बता दूं। बहुविकल्पीय होता है, निश्चित उत्तरीय, फिर अति लघु उत्तरीय, लघु और बाद में विस्तृत उत्तरीय होता है। तो निश्चित उत्तरीय भी पांच प्रश्न पूछे जाते हैं एक एक नंबर का, बहुविकल्पीय भी पांच प्रश्न पूछे जाते हैं एक एक नंबर का। तो हम बहुविकल्पीय प्रश्न तो करा ही रहे हैं, साथ में निश्चित उत्तरीय भी प्रश्न हम एक प्रकार से करा रहे हैं, ताकि आपका सारा निश्चित उत्तरीय प्रश्न कंप्लीट हो जाए और आपका कोई भी डाउट ना बचे। चार नंबर प्रश्न देखिए क्या है, बौद्ध काल में देखिए, बौद्धकालीन शिक्षा के दो मुख्य स्तर कौन-कौन से थे? तो ये देखिए, बौद्धकालीन शिक्षा के मुख्य दो स्तर कौन से थे। सबसे पहला है आपका प्राथमिक शिक्षा तथा उच्च शिक्षा। ये दो क्या है, बौद्धकाल की शिक्षा में दो मुख्य स्तर थे। पांचवा प्रश्न देखिए क्या है, मुस्लिम काल में शिक्षा का प्रारंभ किस संस्कार से होता था? जो मुस्लिम काल है, जो इसमें शिक्षा का प्रारंभ, देखिए आप लोगों को पता होगा हर एक चैप्टर से मैं दो प्रश्न को उठाया हुआ हूँ। और जैसे वैदिक कालीन भारतीय शिक्षा ये पहला चैप्टर है, दूसरा है आपका बौद्धकालीन भारतीय शिक्षा ये सेकंड चैप्टर है, तीसरा है आपका मुस्लिम कालीन शिक्षा, फिर चौथा आपका आ जाता है, चौथा भी चैप्टर आ जाता है। सेम इसी प्रकार से सीरियल बाय सीरियल चलता रहता है। तो पांचवा जो प्रश्न है कि मुस्लिम काल में शिक्षा का प्रारंभ किस संस्कार से होता था? जैसे कि बौद्ध काल में पवज्जा संस्कार, सेम मुस्लिम काल में भी एक संस्कार होता था जो कि क्या होता था, बिस्मिल्लाह संस्कार, बिस्मिल्लाह संस्कार होता। छह नंबर प्रश्न देखिए, मुस्लिम काल में प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ करने की क्या आयु थी? जो मुस्लिम काल है इसमें जो प्रारंभिक शिक्षा आरंभ करने की आयु ये देखिए, मुस्लिम काल में ब्रैकेट में मध्यकाल में बालक की जो बालक की प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ करने की आयु चार वर्ष चार माह चार दिन होता था। ये आपका बहुविकल्पीय में भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि मुस्लिम काल में जो बालक होता था इनकी प्रारंभ करने यानी शिक्षा प्रारंभ करने की आयु कब होती थी, तो चार विकल्प में आपको यही लगाना है। सातवां प्रश्न देखिए आपका, लॉर्ड मैकाले द्वारा प्रतिपादित शिक्षा संबंधी सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? तो लॉर्ड मैकाले द्वारा जो प्रतिपादित शिक्षा संबंधी सिद्धांत है वो क्या है, निश्चयानंदन सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। ये आपको याद रखना है। सारा प्रश्न इंपॉर्टेंट है, लिखना चाहे तो आप लिख सकते हैं, नहीं तो आप अपने बुक में भी ढूंढेंगे या क्वेश्चन बैंक में ढूंढेंगे तो इसका आंसर आपको जरूर मिलेगा, क्योंकि सौ नंबर का पूर्णांक है शिक्षा शास्त्र के और इसी के हिसाब से हम मैं तैयारी करा रहा हूँ। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम तैयारी पूर्ण रूप से इसी तरीके से करा रहे हैं। आठवां प्रश्न है, कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग किस सन में गठित किया गया तथा इसका अध्यक्ष कौन था? तो कलकत्ता जो विश्वविद्यालय आयोग है ये 1917 ईस्वी में क्या है, 1917 ईस्वी में गठित किया गया तथा इनका अध्यक्ष माइकल सैडलर था। कौन था? Michael Sadleir. Ninth number प्रश्न देखिए क्या है हमारा, स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत, नाइन्थ नंबर प्रश्न है, स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत भारत सरकार द्वारा सर्वप्रथम शिक्षा संबंधी किस आयोग का गठन किया गया था? तो किस आयोग का गठन किया गया था? ये देखिए, भारत सरकार ने सर्वप्रथम विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का गठन किया था। ये नाइन्थ नंबर प्रश्न था। उसके बाद में देखिए दस नंबर प्रश्न, हमारे देश में बालक बालिकाओं को किस आयु तक शिक्षा को मौलिका, यहाँ पर मौलिक लिख दिया गया है, मौलिक यहाँ पर समझिए, मौलिक अधिकार घोषित किया गया। दस नंबर प्रश्न है। तो देखिए चौदह वर्ष की आयु के बालक बालिकाओं, जो चौदह वर्ष की आयु के बालक बालिकाओं के लिए शिक्षा के मौलिक यहाँ पर अधिकार घोषित किया गया, ये आपको याद रखना है। दस नंबर भी प्रश्न है। ज़्यादा जानकारी के लिए स्टूडेंट आप वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं, सारा प्रश्न इंपॉर्टेंट है फिलहाल। ग्यारह नंबर प्रश्न है, मालवीय जी के अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या है? तो मालवीय जी के अनुसार शिक्षा का तात्पर्य व्यक्ति में शारीरिक, मानसिक, आर्थिक एवं धार्मिक संस्कारों का विकास करना ही क्या है शिक्षा का अर्थ है। ये मदन मोहन मालवीय जी के अनुसार है। देखिए शिक्षा शास्त्र में आपको इसी तरीके से प्रश्न का आंसर मिलेगा स्टूडेंट, याद रखिएगा। अब देखिए मालवीय जी का शैक्षिक विचार भी पूछा जाता है, लेकिन जब ये आपका लघु उत्तरीय या अति लघु उत्तरीय प्रश्न होगा तो इसके बारे में आपको थोड़ी बड़े में जानकारी इसका देना पड़ेगा। बारह नंबर प्रश्न देखिए, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो भैया सभी को पता होगा, हमने काफ़ी बार इसका बताया है। बारह नंबर प्रश्न का आंसर देखिए, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय जी ही हैं। तेरह नंबर प्रश्न है हमारा, प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री एनी बेसेंट का जन्म क्या है, जन्म कब और किस देश में हुआ था? तो एनी बेसेंट जी जो है इनका जन्म अट्ठारह सौ सैंतालीस में लंदन में हुआ था, लेकिन ये पूर्ण रूप से क्या है भारतीयों को ही पसंद करती थी और भारतीय के बारे में ये सारी चीज़ें क्या है सारी चीज़ें पूर्ण रूप से करती थी जो उनके मन में आता था। शिक्षा शास्त्री थी ये। अठारह सौ सैंतालीस में क्या है इनका जन्म लंदन में हुआ था, जो प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री एनी बेसेंट जी हैं। उसके बाद में देखिए अगला प्रश्न, चौदह नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पर चौदह नंबर प्रश्न, श्रीमती एनी बेसेंट शिक्षा में धार्मिक शिक्षा को आवश्यक या अनावश्यक मानती थी। कौन मानती थी? श्रीमती एनी बेसेंट धार्मिक शिक्षा को आवश्यक मानती थी, अनावश्यक नहीं मानती थी। यहाँ पर देखिए ये गलत है और आप इस तरह से पूर्ण रूप से क्या है यहाँ पर आपको एक गलती कर देना है और एक नंबर आपका कंफर्म हो जाएगा, यानी एज it is प्रश्न वही का वही रहेगा, बस आपको थोड़ी इसमें चेंजेस कर देना है, एक नंबर आपका कंप्लीट हो जाएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न देखिए, महात्मा गांधी जी ने कौन सी शिक्षा पद्धति बनाई थी? तो महात्मा गांधी जी ने वैदिक शिक्षा पद्धति को क्या है बनाई थी। देखिए छोटे छोटे में इसका आंसर आपको मिल जाएगा, इतना ही आपको लिख देना है, एक नंबर मिल जाएगा और एक नंबर लेकर आप आगे बढ़ जाइएगा। अब काफ़ी लोग सोच रहे होंगे भैया कि ये वीडियो मैं क्यों देखूं, एक एक नंबर में छोड़ भी सकता हूं, तो मैं उनके लिए बस इतना ही कहना चाहूँगा भैया कि एक नंबर से क्या है, एक नंबर का कीमत आप उससे पूछे जो एक नंबर से टॉपर बनने से रह जाता है।
एक नंबर का कीमत तो उससे पूछिए जो क्या है फेल हो जाता है, और एक नंबर से कीमत उससे पूछिए जो फर्स्ट डिवीज़न नहीं पाता है। तो एक नंबर का कीमत आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अमूल्य है, खासकर बोर्ड एग्जाम के पेपर के समय, चाहे आप क्लास टेन के हो या क्लास ट्वेल्व में हो, आपको भी एक एक नंबर का कीमत मालूम होना चाहिए। सोलह नंबर प्रश्न देखिए, किस भारतीय शिक्षा शास्त्री ने सत्य और क्या है ईश्वर की अनुभूति के लिए अहिंसा को ही एक साधन समझा? तो मोहनदास करमचंद गांधी ने। कौन है? मोहनदास करमचंद गांधी जी ने ही भारतीय शिक्षा शास्त्री जो है सत्य और ईश्वर की अनुभूति के लिए अहिंसा को ही क्या है ए-, एक साधन समझा, जो कि मोहनचंद करमचंद क्या है मोहनदास करमचंद गांधी जी जो इनकी पूर्ण रूप से इनका पूर्ण नाम है। सत्रह नंबर हमारा प्रश्न देखिए, इसको आप ज़्यादा जानकारी के लिए लिख भी सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सत्रह नंबर प्रश्न है, कौन सा भारतीय विश्वविद्यालय पूरब और पश्चिम के बीच जीवित संबंधों की खोज और पारस्परिक संस्कृति, सौहार्द तथा विवेक को प्रोत्साहन देता है? तो वो आपका विश्व भारती हो जाएगा, जो कि किसके द्वारा लिखा गया है? याद रखिएगा टैगोर के द्वारा। कौन, किसके द्वारा? टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर जी। अट्ठारह नंबर प्रश्न देखिए, शिक्षा के व्यावसायिक उद्देश्य का तात्पर्य क्या है? तो टैगोर के अनुसार शिक्षा का व्यावसायिक उद्देश्य का माध्यम क्या है? माध्यम में शिक्षार्थी को आत्मनिर्भर बनना है। आत्मनिर्भर क्या है? बनना है, जिससे वो अपनी जीविका क्या है, जिससे वो अपनी जीविका स्वयं अर्जित कर सके तथा अपने परिवार का जीवन यापन कर सके। ये 18 नंबर प्रश्न का सटीक आंसर है, एक नंबर आपको मिल जाएगा। देखिए थोड़े में बड़े में दिया हुआ है, लेकिन आपको इतना ही लिखना है। इसका आंसर थोड़े बड़े में और दिया था, लेकिन हमने काट पीट कर इतना बना दिया है, और इतना आप लिख देंगे तो भैया आपको क्या है, एग्जामिनर एक नंबर दे देगा। एक एक नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, आपको एक भी नंबर नहीं छोड़ना है बोर्ड एग्जाम में। और याद रखिएगा कॉपी की शुरुआत भी आप लोगों को पता होगा, सबसे पहले बहुविकल्पीय प्रश्न, फिर उसके बाद में निश्चित उत्तरीय प्रश्न, फिर अति लघु उत्तरीय, फिर लघु, फिर दीर्घ उत्तरीय आता है। तो सीरियल वाइज के हिसाब से आप लिखिएगा तो फर्स्ट में यही सब आता है प्रश्न। तो इसको क्या करना है, हमें सही करके चलना है। उन्नीस नंबर प्रश्न जो दिया हुआ है, वर्तमान समय में पर्यावरण शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो यहाँ पर देखिए, वर्तमान समय में पर्यावरण शिक्षा का एक ही उद्देश्य था, क्या है? पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित करना। आप लोगों को भी पता होगा, हमने काफ़ी बार बताया है। बीस नंबर प्रश्न देखिए क्या है, पर्यावरण शिक्षा की सफलता के मार्ग में उत्पन्न होने वाली मुख्य समस्याएं कौन-कौन सी हैं? देखिए पर्यावरण जो शिक्षा है, आप लोगों ने भी पढ़ा होगा, पर्यावरण शिक्षा बहुत ही पढ़ना आवश्यक है। तो इसमें देखिए सबसे पहला आपका आता है पर्यावरण के प्रति अनुसूचित दृष्टिकोण।
जो पर्यावरण है इसके प्रति अनुसूचित दृष्टिकोण पहला नंबर होगा। देखिए पॉइंट के हिसाब से आप लिखिएगा। हमारा एक वीडियो जल्द ही आने वाला है जिसमें हम आपको बताएंगे कॉपी लिखना, चाहे हर सब्जेक्ट का हम कॉपी लिखना बताएंगे, चाहे शिक्षा शास्त्र हो, जियोग्राफी हो, सोशियोलॉजी हो, इकोनॉमिक्स हो या सिविक्स हो, सभी का हम पूर्ण रूप से कॉपी लिखकर बताएंगे ताकि आपको एक स्ट्रैटेजी पता चलनी चाहिए कि बोर्ड एग्जाम में कॉपी किस तरह से लिखी जाती है। और ये जब कॉपी लिखने का आपको भैया तरीका मिल जाएगा तो 100 में से 95 प्लस मार्क्स आपका समझ लीजिए कन्फर्म है, ये मेरी गारंटी है। तो पहला देखिए पर्यावरण के प्रति क्या है, अनुसूचित, अनुसूचित दृष्टिकोण। दूसरा है उपयोगी साहित्य की कमी। तीसरा है आपका विद्यालयों में पर्यावरण शिक्षा व्यवस्था की कमी। ये 20 नंबर प्रश्न का क्या है, तीन आप लिख देंगे मुख्य समस्याएं जो कि पर्यावरण शिक्षा की सफलता के मार्ग में बाधक बनी हुई हैं, आपको मिल जाएगा सही आंसर इसका एक नंबर। 21 नंबर प्रश्न है, पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ बताइए। बहुत ही आसान प्रश्न है। देखिए पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ यही है, क्या है, चारों ओर से घिरा हुआ। पर्यावरण का देखिए परि का मतलब है दो शब्दों से बना है, परिधन आवरण। पर्यावरण जो है ये दो शब्दों से मिला है, परिधन आवरण। परि का मतलब है चारों ओर, आवरण का मतलब है घेरे हुए। तो पर्यावरण का है चारों ओर घेरे हुए। समझ में आ गया पर्यावरण का अर्थ। 22 नंबर प्रश्न है हमारा, कीटनाशक एवं यूरिया के उपयोग से किस प्रकार का प्रदूषण होता है? तो देखिए कीटनाशक दवाइयों और कीटनाशक दवाएं और यूरिया द्वारा पर्यावरणीय प्रदूषण में निरंतर वृद्धि हो रही है। क्या है, पर्यावरण जो प्रदूषण है इसमें निरंतर वृद्धि हो रही है और इनसे जल तथा मिट्टी तीनों ही प्रदूषित हो रही है। जल, मिट्टी और क्या है, वृद्धि, ये तीनों ही क्या है, प्रदूषित हो रही है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है 22 नंबर, आप देख सकते हैं। उसके बाद में देखिए अगला प्रश्न क्या है, 23 नंबर प्रश्न देखिए, गंभीर आपदाओं से क्या आशय है? ये निश्चित उत्तरीय प्रश्न है। एक हमने बताया है वीडियो अति लघु उत्तरीय प्रश्न का, यदि आपने नहीं देखा है तो चैनल पर वीडियो मिल जाएगा। सारा मैं तैयारी पूर्ण रूप से करा रहा हूँ सभी सब्जेक्ट की, और मैं शिक्षा शास्त्र की भी कराऊंगा। उन समरस घटनाओं, देखिए उन समरस घटनाओं को गंभीर आपदाओं के रूप में जाना जाता है जिनसे जनजीवन एक संपत्ति आदि पर क्या है, गंभीर प्रतिकूल या विनाशकारी प्रभाव पड़ता है। किसे, जिनसे, जिसमें जो जनजीवन है इसमें संपत्ति आदि पर गंभीर प्रतिकूल या विनाशकारी प्रभाव पड़ता है, इसी को हम गंभीर आपदा कहते हैं। 24 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की, जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की स्थापना क्यों की गई, इसके बारे में बताइए। तो देखिए विभिन्न आपदाओं को नियंत्रित करने तथा उनसे होने वाले नुकसान को कम करने के उपाय खोजने के लिए की गई ये क्या है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। और स्थापना क्यों की गई इसके बारे में बताया गया है। मैंने आपको बताया था स्टूडेंट, ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं क्योंकि आपके लिए समझना important है। वीडियो तो हर कोई देख लेता है, वीडियो तो स्टूडेंट हर कोई देख लेता है, लेकिन समझेंगे तभी आपको उसका कॉन्सेप्ट मालूम होगा। यही बोर्ड एग्जाम में काफ़ी स्टूडेंट गलती करते हैं कि वो प्रश्न का आंसर, प्रश्न नहीं देखते हैं, उसका आंसर देने में लग जाते हैं। तो इस प्रश्न का आंसर उसमें लिख दिए और उस प्रश्न का आंसर इसमें लिख दिए, बाद में उनका नंबर गड़बड़ा आते हैं तो कमेंट करते हैं कि सर इस तरह से हो गया, क्या करें। तो भैया वो हो गया तो वो आपकी मर्जी से हुआ है, हमारी मर्जी से तो हुआ नहीं है, क्योंकि पेपर में आपका पंद्रह मिनट दिया जाता है पेपर को पढ़ने के लिए, तो पेपर को आप पढ़िए तभी आपको समझ में आएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, शिक्षा के असंतोषजनक प्रसार के लिए जिम्मेदार दो मुख्य कारणों का उल्लेख कीजिए। जो शिक्षा है इसमें जो असंतोषजनक प्रसार के लिए जिम्मेदार दो मुख्य जो कारण है इसका उल्लेख करना है। तो सबसे पहला कारण है शिक्षा में अपव्यय तथा क्या है, शिक्षा में अपव्यय तथा दूसरा है शिक्षा में अवरोधन। ये असंतोष प्रसार के लिए जिम्मेदार दो मुख्य कारण है, जो कि आप इतना लिख देंगे, एक नंबर आपका एग्जामिनर पक्का कर देगा। छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए क्या है, भारतीय संविधान में किस भारतीय संविधान में शिक्षा के प्रसार के लिए क्या मुख्य प्रावधान किया गया, इसके बारे में आपको बताना है। एक नंबर का प्रश्न है। देखिए मैं तो कहता हूँ बहुविकल्पीय के अलावा यही कर देना चाहिए सभी सब्जेक्ट में, क्योंकि बहुत ही आसान है। और इससे क्या हो, बहुविकल्पीय में रहता है एक आइडिया रहता है कि हमें प्रश्न का आंसर नहीं मालूम है तो टिक लगा देते हैं, कभी-कभी सही भी हो जाता है और कभी-कभी क्या है अंदाजुआ ठोक देते हैं तो कभी-कभी गलत भी हो जाता है। तो उसमें दस में से आपका टिक का कहीं चार सही हो गया, कहीं तीन सही हो गया, कहीं छः सही हो गया। तो कभी-कभी क्या होता है, भगवान भी मेहरबान होता है तो गधा भी पहलवान हो जाता है स्टूडेंट। लेकिन हमें क्या है, हम पूर्ण रूप से तैयारी करा रहे हैं, चाहे वो विकल्पीय प्रश्न हो, निश्चित उत्तरीय अति है या लघु या विस्तृत, मैं पूर्ण रूप से सभी की सब्जेक्ट की तैयारी कराऊंगा और मैं चैप्टर वाइज भी तैयारी करा रहा हूं स्टूडेंट। तो आप प्लीज़ वीडियो को देखिए और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप हमसे डिस्कस कीजिए, जो भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए कॉमेंट कीजिए, नहीं तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, चैनल पर जाइए, वहाँ पर हमें फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। तो इसका आंसर देखिए, इनमें छः से चौदह, देखिए इनमें छः से चौदह वर्ष के बालकों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है, जो कि भारतीय संविधान में शिक्षा के प्रसार के लिए मुख्य प्रावधान क्या किया गया है वो यही है कि छः से जो चौदह वर्ष के बालक तथा बालिकाएं हैं इनके लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा। जैसे हमारा देखा आप लोगों ने देखा होगा प्राइवेट स्कूल एक गवर्नमेंट स्कूल, तो गवर्नमेंट स्कूल में ये सारी सुविधाएं हैं, अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है। शिक्षा शास्त्र में यही है।
और फिलहाल यहीं तक वीडियो था स्टूडेंट, याद रखिएगा 26 प्रश्न है और आपका ये सिर्फ 15, देखिए 26 प्रश्न है और 12, कितना 12 या 13 चैप्टर से, हाँ 13 चैप्टर से लिए गए प्रश्न है, 13 दूना 26, 13 चैप्टर से ही लिया गया प्रश्न है, 26 चैप्टर है आपके शिक्षा शास्त्र में। पार्ट 1 का ये वीडियो है स्टूडेंट, याद रखिएगा। इसके बाद में यदि आप लोग कमेंट करेंगे तभी हम पार्ट 2 पर वीडियो बनाएंगे। फिलहाल ये स्टूडेंट ने, कुछ लोगों स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर इस पर वीडियो बनाइए निश्चित उत्तरीय पर, जो कि पूरे बुक से लिया गया हो। तो यही आज का ये वीडियो था, पार्ट 1 का वीडियो था, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो था। और यदि आप कमेंट करेंगे तो हम पार्ट 2 का वीडियो जल्द ही लेकर आएंगे। तो स्टूडेंट आज की इस video में बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा शेयर कीजिए, जितने ज़्यादा लाइक करेंगे, उतना ही जल्द हमारा शिक्षाशास्त्र पर वीडियो आता रहेगा। तो मिलता है नेक्स्ट video में स्टूडेंट। जय हिंद। पढ़ते रहिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए।